jodhpur से खबर, अनीता चौधरी हत्याकांड मामला, आज कुड़ी हाउसिंग बोर्ड के बाजार बंद की जानकारी। सुबह 9 बजे से दोपहर 1 बजे तक बाजार बंद रहेगा। वीर तेजा मंदिर में सर्व समाज का विशाल धरना प्रदर्शन, हालांकि अभी तक आधिकारिक रूप से बंद की पुष्टि नहीं। तो अनीता चौधरी हत्याकांड मामले को लेकर अभी भी लोगों में रोष व्याप्त है और आज कुड़ी हाउसिंग बोर्ड के बाजार बंद की जानकारी सामने आ रही है। सुबह 9 बजे से दोपहर 1 बजे तक बाजार बंद रहेगा। वीर तेजा मंदिर में सर्व समाज का विशाल धरना प्रदर्शन, हालांकि अभी तक आधिकारिक रूप से बंद की पुष्टि नहीं हुई है। जिस तरह से अनीता चौधरी हत्याकांड ने पूरे प्रदेश को स्तब्ध कर दिया था, समाज का जो रोष है अभी भी खत्म नहीं हुआ है। हालांकि मुख्य आरोपी गुलामुद्दीन की गिरफ्तारी भी हो गई है, लेकिन अभी भी लगातार रोष व्याप्त है और इसे लेकर बंद का ऐलान है। हालांकि आधिकारिक पुष्टि नहीं है, लेकिन आज कुड़ी हाउसिंग बोर्ड के बाजार बंद की सूचना और सुबह 9 बजे से दोपहर 1 बजे तक बाजार बंद रहेगा। वीर तेजा मंदिर में सर्व समाज का विशाल धरना प्रदर्शन। तो अनीता चौधरी के हत्याकांड मामले को लेकर लगातार समाज के लोग पहले गुलामुद्दीन की गिरफ्तारी की मांग कर रहे थे, अभी भी कई मांगे उनकी हैं। गुलामुद्दीन को काफी चुनौतियों का सामना करने के बाद पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। उसने कबूला भी अनीता की हत्या करना, लेकिन अभी भी समाज में लगातार रोष व्याप्त है और इसी के चलते आज कुड़ी हाउसिंग बोर्ड के बाजार बंद की जानकारी। सुबह 9 बजे का वक्त है, तब से दोपहर 1 बजे तक बाजार बंद रहेगा। वीर तेजा मंदिर में सर्व समाज का विशाल धरना, हालांकि अभी तक आधिकारिक रूप से बंद की पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन लगातार समाज के लोगों में इस हत्याकांड को लेकर रोष व्याप्त है। अधिक जानकारी के लिए फोन लाइन पर हमारे ब्यूरो चीफ प्रदीप जोशी जुड़ गए हैं। प्रदीप, क्या कुछ पूरी जानकारी? देखिए, गुलामुद्दीन की गिरफ्तारी हो गई काफी चुनौतियों के बाद, अभी भी परिवार की और समाज की कुछ मांगे हैं, लगातार रोष व्याप्त।
जी अवश्य, अनीता हत्याकांड मामले को लेकर समाज के लोगों में काफी लोग हैं रोष है और रोष होने के साथ ही जो कुड़ी बख्तासनी स्थित तेजा मंदिर है वहां पर कैंडल मार्च निकालने के बाद में निर्णय लिया गया कि कुड़ी का जो बाजार है उसको आंशिक बंद किया जाएगा, जिसकी आंशिक पुष्टि तो नहीं कह सकते, लेकिन ये निर्णय बाजार के लोगों और समाज के जो लोग थे उनके द्वारा लिया गया था। जो अनीता हत्याकांड मामले उसमें लगभग 2 सप्ताह का समय बीतने के बाद भी अभी तक शव का अंतिम संस्कार नहीं हुआ है और लगभग 15 दिन बाद में पोस्टमार्टम हुआ है। उसी को लेकर जो मांगे थी और जो मुख्य मांग उनकी है हत्यारे को फांसी दी जाए और कैंडल मार्च निकालने के बाद में जो निर्णय लिया गया था, तो जो कुड़ी बगतासनी जो एरिया है उस एरिया के जो मार्केट है उसको बंद करने का आज निर्णय रखा गया है, जिसमें व्यापारियों द्वारा अनीता हत्याकांड मामले को लेकर अपनी दुख व्यक्त करने के साथ ही शोक संस्था व्यक्त करने के साथ ही बाजार बंद करने का निर्णय लिया गया है। जी।
चलिए, शुक्रिया प्रदीप जानकारी साझा करने के लिए आपका। तो आज सुबह 9 बजे से दोपहर 1 बजे तक बाजार बंद रहेगा।